वो बड़ी कोशिश में हैं कि किसी तरह इसको हिंदु मुस्लिम बना दिया जाए, किसी तरह गोली मारने की बातें की जाए, किसी तरह शाहीन भाग की महिलाओं को बताओं वो कह रहे हैं कि वहां से लोग उठकर के आकर के हिंदुों के घरों में बलातकार अप्त्या करेंगे हाँ और ये टुकडे टुकडे गैंग और क्या क्या ये सब तो ये न्यूस वाले भी यही सब चला रहे हैं आज रिपब्लिक टीवी ने जामिया के इस लड़के को ले करके क्या चला है, जामिया में जिसने गोली चलाई है, उसके बारे में उन्होंने कहा है कि ये जामिया का प्रदर्शन कारी था, और जामिया के जिस बच्चे को चोट लगी है, जिस लड़के को चोट लगी है, उस इसके बारे में कुछ नहीं कहा है, ठीक है, तो ये रिपब्लिक टीवी का मैं अभी देख के आ रही हूँ, तो ये लोग तो सच को जूट, जूट को सच कहने की पूरी कोशिश करते हैं. आज हम लोग यहां इकठा हुए हैं गांधी जी को याद करने, और ये भी याद करने कि गांधी जी की हत्या आज के दिन, आज ही के शाम में नत्थुराम गोड से ने किया था, और नत्थुराम गोड से कोई ऐसे ही अकेले कोई एक पागल नहीं थे, उस सोच समझ करके कई ल देशभक्त गोडसे हैं, सावरकर हैं, ये लोग हैं और गदार गांधी जी थे और गदारों को गोली मारनी चाहिए। मोदी शाह का भारत है और इसमें गदारों को गोली मारेंगे। इसी का नतीजा ये है कि आज जामिया में जाकर के कोईसी राम भक्त गोपाल नाम के शक्स ने जाकर के फेस्बुक पे लिखा है कि मैं जाओंगा और गोली मारूंगा। और उसके बाद जाकर गोली मारा है। अब ये बताईए कि जब जब हम दिल्ली पुलिस के पास में कमप्लेंट करते हैं कि फलाना जो है वो death threat दे रहा है मारने की दमकी, गोली मारने की दमकी खुल करके lorsque φेशबुक प्टर पे दे रहा है दिल्ली पुलिस तो कुछ नहीं करती, आराम से रहती यह शक्स जब गोली चला रहे थे उनके पीछे दिल्ली पुलिस नजर आ रहे थी अपनी लाठी के उपर अपना सर टिकाए हुए और हाथ यूं किये हुए बड़े आराम से बड़े इत्मिनान से जबकि सोचिये कि जामिया के अंदर जा करके उन्होंने लाइबरी के अंदर घुस करके लड़के का सरफोड़ा दिल्ली पुलिस ने और गोलियां चलाई दिल्ली पुलिस पर जेनियू में जब हमला किया लोगों ने तो हमला वरूं को भी नहीं पकड़ा दिल्ली पुलिस न इसलिए इसके खिलाफ जो जनुभार है इसी को ताकतवर बनाना है डरना बिलकुल नहीं है जो गोली चलाते हैं वो खुद बहुत बड़े डर्पोग होते हैं और इसलिए हम बिलकुल भिना भैके अपना सीना तान करके चलेंगे हमारे कोई छपन इंच वंच नहीं है हमारे पास में लेकिन हमारे पास में दिल तो है ना अंदर उस दिल के साथ में हम लोग चलेंगे और गांधी जी के रास्ते चलेंगे अंबेटकर के रास्ते चलेंगे भगत सिंग के रास्ते चलेंगे आपस में खुब बहसें भी करेंगे लेकिन गोली नहीं चलाएंगे किसी के ऊपर और गोली चलाने वाले जो हैं वो बड़े डर्पोक होते हैं उनके सामने हम लोग खड़ें कभी तर मैं जैसे देखा जा रहा है कि जो बीजेबी के बड़े-बड़े नेता जिस परकार के बयान बाजी कर रहे हैं कि सायन और जामिया में देश को तोण लेकर रिल्ली बनाए जा रही हैं और सरजल इमाम को लेकर रहे हैं बड़ा टारगेट दिल्ली चुनाव में देखा जा रहा है यह लोग आकर क्या मतलब इस चुनाव को लेकर इसको बहुत डरे हुए हैं मेरे खाल से भाजपा के जो नेता हैं वो इस तरह से बोल रहे हैं क्योंकि वो समझ नहीं पा रहे हैं कि ऐसे भारत का ऐसी धिल्ली का क्या करें जहां पर लोग हिंदू मुस्लिम बिना देखे सड़क पर उतर रहे हैं सम्विधान के साथ प्यार कर रहे हैं और उसे बचाने सड़क पर उतर रहे हैं तो इसलिए वो बड़ी कोशिश में हैं कि किसी तरह इसको हिंदू मुस्लिम बना दिया जाए किसी तरह गोली मारने की बातें की जाए किसी तरह शाहिन भाग की महिलाओं को बताओ वो कह रहे हैं कि वहाँ से लोग उठ करके हिंदों के घरों में बलातकार अप्त्या करेंगे हाँ और ये टुकडे टुकडे गैंग और क्या-क्या ये सब तो ये नियूस वाले भी यही सब चला रहे हैं आज रिपब्लिक टीवी ने जामिया के इस लड़के को ले करके क्या चला है जामिया में जिसने गोली चलाई है उसके बारे मैं उन्हों ने कहा है कि ये जामिया का प्रदर्शन कारी था, C.A. विरोधी प्रदर्शन कारी था और जामिया के जिस बच्चे को चोट लगी है, जिस लड़के को चोट लगी है उसके बारे में कुछ नहीं कहा है, ठीक है तो ये रिपब्लिक टीवी का मैं अभी देख के आ रही हूँ तो ये लोग तो सच को जूट, जूट को सच कहने की पूरी कोशिश करते हैं क्योंकि वो चाहर हैं, वो समझते हैं कि जहर के बहाने ही उनको कोई वोट मिलेगा बाकी तो और कोई काम किये नहीं है, बाकी तो उन्होंने बेरोजगारी दिया है बाकी तो उन्होंने बरबादी दी है तो क्या देंगे यही काम कर सकते हैं लेकिन इस बार वो सफल नहीं होंगे लोग एकताबद रहेंगे और इनके खिलाफ जरूर जम करके बोलेंगे और बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से लड़ेंगे जाएंगे आज जिस तरह से यहाँ पर जो है human chain जो आ रही थी सुना है कि उसको रोक दिया गया है मैंने नहीं सुना है अच्छली यह human chain कई जगा लोग बना रहे हैं और एक साथ वो जुड़ेगा जा करके तो कई जगा बनना शुरू हो गया है हम लोग यहाँ पहुंचे हुए है ताकि हो यहाँ से भी एक तैयारी हो तो अभी रोका है ऐसा मैंने अभी तक नहीं सुना मैं नहीं जानती हूँ लेकिन अगर रोका है तो मैं तो यही पूछूँगी पर दिल्ली पुलिस जो है वो अगर गांधी जी को याद करने वालों को रोक रही है और गोड से का काम करने वाले लोगों को नहीं रोक रही है वहाँ हाथ पे हाथ डाल करके खड़ी है और देख रहे बड़े आराम से के रहे गोली चला रहा है कहीं उसका नाम अनुराग ठाकुर तो नहीं है कहीं उसका नाम प्रवेश वर्मा तो नहीं है यही सब देख रहे हैं दिल्ली पुलिस की भाई वे तो सरकार का ही आदमी होगा अमिच्छा का आदमी होगा हम भी तो अमिच्छा के पुलिस हैं हम कैसे गोली चलाने वालों को रोकें तो यह सोचने वाली बाते हैं और मेरे ख्याल से इस जहर के खिलाफ इस हत्या हिंसा के ख मीडिया को लेकर के एक सवाल इंपोर्टेंट बन जाता है जिस तरह से दीपक चौरसिया और सुधीर चौधरी अपनी डिबेट में कह रहे हैं कि क्या वहां 370 लग गई है हम लोग जा नहीं सकते वहां पर और किस तरह की विचारधारस्त के साथ वहां पर काम कर रहे हैं और तो जूट बोलना चाहते हैं गाली देना चाहते हैं हमारी बात को मोड करके जैसे अभी वे गोली हम पर चले और आप कहेंगे हमने गोली चलाई ठीक है गाली हम पर चले आप हम कहेंगे आप कहेंगे हमने गाली दी ठीक है तो ये ऐसा जूट पहलाने वाले सरकार के जो ये पत्रकार नहीं है, ये दीपक चोरसिया और सुधिर चोधरी और अनब गुस्वामी और सब सब ये पत्रकार थोड़ी है, ये तो सरकार के दर्बारी सेवक हैं, दर्बारी प्रचारक हैं, तो ये संग के लोगों को जैसे प्रचारक कहा जाता है, तो ये लोग भी प्रचारक ह ये टीवी चैनलों वाले प्रचारक हैं, RSS के प्रचारक है, इनके साथ भई जब ये इनसे तो शाहीन भाग की महिलाओं को खत्रा है ना, तब भी उन्होंने तो ये नहीं कहा कि हम लोग आप पर कुछ भी करेंगे या हाथ उठाएंगे कुछ नहीं, उन्होंने कहा कि ठीक है आईए हम लोग राश्ट्रगान गाएंगे, राश्ट्रगान गाने वाली महिलाओं से इतना डर क्यों गए दीपक चौरसिया और सुधित चौदरी, आजाते, काहे रुख गए, गाना जन्गनमन ही तो गा रहे थे, और बाकी देखिए ये आ सकते थे, ये मोदी जी को कहते हैंगे, अब भी चलिए, चलिए जा करके, बैठ करके, बात बात किया जाए, बतिया जाए, काहे नहीं जाते हैं, ये आंदोलन जब तक इसके जीत नहीं होगी, तब तक ये चलेगा, इसमें उतार-चठाव आ सकते हैं, सरकार जो है, वो तो कह रही है कि पीछे नहीं लेकिन आप देखिए, तो कई चीज़ों से तुम पीछे हटी है, जैसे अभी इस जूट को कह रहे हैं, कि ना NRC कहां हमने NRC का नाम ले, एक कल तक आप NRC का नाम ले रहे थे, खुदी, क्रोनालोजी समझा रहे थे, और आप कहां कहां ऐसा कुछ भी नहीं, तो बहुत सारी उक सरकार है यह नहीं, जैब Tana sahaja है, इनको कोई शरम नहीं है, यह पीछे नहीं हटेंगे ऐसे आसानी से, लेकिन हमको लगता है, कि अगर हम पीछे नहीं हटेंगे, तो यह हमारा करेंगे, अकर हम तो नहीं पीछे हटने वाले, आपके पास जगह कितनी हैजेल में देख ल आपने काफी अंदोलन देखा है, हमने आपको देखा है, अभी Global Democracy Index आया है, उसमें दस पायदान और पीछे फिसल किया है भारत, तो का वाकई में डेमोक्रेसी भारत में खत्रे में आपको नज़ाती है, पहले भी ऐसा उतर आया है, नहीं, मैं मानती हूँ कि भारत में पहले क खत्रा था, लेकिन मैं मानती हूँ कि अभी जो खत्रा है लोकतंत्र को, वो Emergency के बराबर तो ही है, उससे भी ज़्यादा भयानक है, क्यों कि इस बार कई लोगों को पहचान में नहीं आ रहा है, कि हाँ खत्रा है, Emergency में तो खुल के था, सरकार ने कहा कि हम लोकतंत्र बंद कर हमको किसी को भी कह पाएं कि हम आपका voting right छीन लेंगे, अगर आप हमें नहीं पसंदाए, आपका धर्म ना पसंदाए, आपकी जाती ना पसंदाए, आपकी बात ना पसंदाए, आपके विचार ना पसंदाए, आपने घूस नहीं दिया हमको, ठीक है, आप union बनाना चाहे, आप आंदोलन करना चाहे, अपना हक अधिकार मारना चाहे, तो आपको हम संदिक बता देंगे, आपको NPR, NRC से बाहर कर देंगे, और उसके बाद CAA को इस्तिमाल करेंगे, आपको ये कहने के लिए कि आप अगर मुस्लिम है तो चले जाईए, आप तो खतम, और अगर आप म खतरनाक है लोकतंतर के लिए, ये देख रहा है और बाकी तो बोलने की आजादी नहीं है, बताइए कि प्रदर्शनकारी जो है उनकी वजह से तो लोकतंतर जिंदा है, यही तो लोकतंतर है, नागरिक का काम तो यही है कि वो रोज सरकार से सवाल करें, तब वो जो है अपन चलाने की बातें आप करते हैं और गोली चला भी दे रहें लोग